आस्ट्रेलिया के खिलाब टेस्ट स्रीज जितने के बाद भाटे क्रिकेट टीम की पूरी दुनिया में वावा ही हो रही है वहीं ब्रिस्बेन टेस्ट ने जीत के हीरो रहे है रिशापंथ को भी काफी सराहा जा रहा है उसकी तुलना इमेज धोनी से की जा रही है टीम इंडिया के विकेट के पर बलेवाज रिशापंथ कैप्टन कूल महंवर सिंग धोनी से तुलना की जा रही है इसे लेकर वो काफे खुश है लेकिन उन्होंने कहा है कि आस्ट्रेलिया में टेस्ट स्रीज में एहम रोलादा करने के बाद वो खिल में अपनी अलग पहचान बनाना चाहते हैं रिशापंथ की अकसर दो बार की वर्ल्ड चेंपियन कप्ताने मिस धोनी से तुलना की जाती रही है धोनी ने पिछले साल अगस्त महीने में इंटरनेशनल क्रिकेट से सन्यास ले लिया था हलाकि वो अभी भी IPL के चिन्नई टीम के कप्तान बने हुए है ब्रिस्बेन टेस्ट की दूसरी पारी में नवाद 89 रन की मैच विनिंग पारी खिलने वाले पंत ने चिन्नई पहुँचने के बाद मिडिया से कहा जब आपकी तुल्णा धोनी जैसे खिलाडियों से की जाती है तो बहुत अच्छा लगता है और आप मेरी तुल्णा उनसे करते हैं उन्हें कहा ये शांदार है लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी तुल्णा इसी अन्य खिलाडी से की जाए मैं टीम इंडिया में अपनी अलग पहचान बनाना चाहता हूँ क्योंकि किसी युवा खिलाली की किसी दिगगत से तुलना करना सही नहीं है सिड्नी में खेले गए डॉर टेस्ट में 97 रन बनाने वाले पंथ अभी इस जीत का लुफ्थ उठाना चाहते हैं उन्होंने कहा हमने आस्टेलिया में स्रीज में जिस तरह से खेल इखाया है उसे पूरी टीम खूश है भारत ने इडिलेड में पहले टेस्ट में दूसरी पारी में अपने नियुंतम स्कोर 36 रन पर अल आउट होने के बाद शंदार वापसे की और चार मैचों के स्रीज दो एक से जित कर वाडर गवसकर टोफी पर अपना कबजा बरकरार रखा